नमस्कार दोस्तों, मैं इनके आप सभी के सामने एक बार फिर से आज का ये छोटा सा वीडियो एक प्रकार से पंचायती राज का एक Trailer है, क्योंकि पूरी पिक्चर जो है ना वो आने वाली है। कंप्लीट वीडियो, सिस्टमेटिक वीडियो आपको दो तीन दिनों में मिलेगा, लेकिन एक इमेज जो आपके दिमाग में बन जाएगी कि हाँ यार पंचायती राज में ये ये चीज़ें हैं, है ना, पूरी पिक्चर आपको समझ में आ जाएगी आज का Trailer देखने के बाद। और जैसे ही आप वीडियो को अंत में देखेंगे तो एक बहुत शानदार चीज़ आपको देखने को मिलेगी। आइए डिस्कस करते हैं फटाफट। सबसे पहले पंचायती राज को संवैधानिक दर्जा कौन से संविधान संशोधन के द्वारा दिया गया था? तेरहवें संविधान संशोधन के द्वारा दिया गया था, जो उन्नीस सौ बानवे में पारित हुआ था। उन्नीस सौ तिरानवे में इसे स्वीकृति मिली थी और 24 अप्रैल को क्या मनाया जाता है? पंचायती राज दिवस मनाया जाता है। दूसरा फैक्ट, दूसरा पॉइंट है अनुच्छेद 40 ये पंचायती राज से संबंधित है और ये आपको कहाँ मिलेगा? नीति निदेशक तत्वों के अंदर। तीसरा पॉइंट है कि सर्वप्रथम जो पंचायती राज है वो कहाँ से इसकी शुरुआत हुई? तो राजस्थान का जो नागौर जिला है उसका जो बगदरी गांव है, ये बातें हम कह रहे हैं 2 अक्टूबर उन्नीस सौ उनसठ की। ये सन भी हमारे लिए आज की डेट में इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं, तो इनको भी याद रखिएगा। राजस्थान में इसकी शुरुआत। पॉइंट है वित्त आयोग का जो सुझाव है वो कौन सी समिति के द्वारा दिया गया था? तो वो समिति थी अशोक मेहता समिति। तेरहवें संविधान संशोधन जो अनुच्छेद है कौन सी, कितने अनुच्छेद की बात करता है? तो याद रखिएगा इसमें उल्लेख है दो सौ तैंतालीस से लेके दो सौ तैंतालीस ओ तक, यानी सो टोटल जो 16 अनुच्छेद है वो यहाँ पर जोड़े गए थे। अगला पॉइंट है दो सौ तैंतालीस आई है वो किससे संबंधित है? आई से याद रखना है यार इनकम। आई से क्या याद रखना है? इनकम। जो दो सौ तैंतालीस आई है वो इनकम की बात करता है, इसका मतलब ये वित्त आयोग से संबंधित होगा। अगला पॉइंट है सर्वप्रथम पंचायती राज, सर्वप्रथम पंचायती राज ये कहाँ से लागू हुआ? तो ये मैंने बता दिया राजस्थान के नागौर जिले से और बगदरी गांव इलाका है। इसके बाद देखिए पंचायती राज व्यवस्था की सिफारिश जो थी वो कौन सी समिति के अकॉर्डिंग थी? तो याद रखिएगा ये थी बलवंत राय मेहता समिति, जिसमें दो नाम आ रहे हैं, वो द्विस्तरीय की बात करेगा यानी अशोक मेहता समिति, तो द्विस्तरीय, और इसमें तीन नाम आ रहे हैं बी एल एम यानी बलवंत राय मेहता समिति। इन्होंने त्रिस्तरीय मॉडल की बात की थी। ये मॉडल क्या है ये हम कंप्लीट जब वीडियो आएगा उसमें डिस्कस करेंगे। ग्यारहवां पॉइंट देख लेते हैं। पंचायती राज संस्थाओं में महिला आरक्षण दिया गया था। एक तिहाई जो महिला आरक्षण की बात करते हैं वो कौन से संविधान संशोधन के अकॉर्डिंग था? जो हमारा तेरहवां संविधान संशोधन था उसी के अकॉर्डिंग। बारहवां पॉइंट है कि भारत में स्थानीय स्वशासन का जनक किसे माना जाता है? तो लॉर्ड रिपन को माना जाता है। अठारह सौ बयासी की ये बात है, मैग्ना कार्टा हम सुनते भी आ, आ, सुनते आ रहे हैं। अगला है ग्यारहवीं अनुसूची है वो किससे संबंधित है? तो वो भी आपकी ग्राम पंचायतों से संबंधित है और तेरहवें संविधान संशोधन के द्वारा उनतीस विषयों को यहाँ पे शामिल किया गया है। अगला चौदहवां पॉइंट है कि पंचायती राज जो है का जो भाग है उसमें कहाँ देखने को मिलेगा? तो याद रखिएगा भाग नौ की बात पंचायती राज करेगा। पंद्रह पॉइंट है बलवंत राय मेहता समिति के असफलता का जो मुख्य कारण था, क्यों इसे लागू नहीं कर पाया? तो याद रखिएगा वहाँ पे वित्त का जो है थोड़ा सा अभाव देखने को मिला था। सोलह पॉइंट के पंचायती राज दिवस कब मनाया जाता है? तो चौबीस अप्रैल को मनाया जाता है। तेरहवां संविधान संशोधन पारित किया गया था, कौन सी समिति की सिफारिश थी? एम एल सिंघवी समिति। अगला पॉइंट है तेरहवां जो संविधान संशोधन हुआ था उस टाइम प्रधानमंत्री कौन थे हमारे देश के? तो याद रखिएगा पी एम से याद रखना है पी वी नरसिम्हा राव।
स्थानीय स्वशासन जो है वो कौन सी सूची का विषय है? याद रखिएगा राज्य सूची का है। बीसवा पॉइंट है कि पंचायती राज का जो सुझाव है वो कौन सी पंचवर्षीय योजना की देन है? तो याद रखिएगा सेकंड पंचवर्षीय योजना। पैसा एक्ट, ये हम डिस्कस करेंगे कंप्लीट वीडियो में। पैसा उन्नीस सौ छियानवे का जो अधिनियम है उसमें क्या है, रा-, राजस्थान सहित भारत के दस राज्यों में ये लागू है। शक्तियाँ, अधिकार, जिम्मेदारियाँ ये कौन से अनुच्छेद से संबंधित हैं? तो दो सौ तैंतालीस जी, जी से जिम्मेदारियाँ लिंक कर लीजिएगा, जी से जिम्मेदारियाँ, अधिकार, शक्तियाँ। अभी लेटेस्ट प्रश्न आया हुआ है। ग्राम सभा की गणपति जो होती है वो कैसे की जाती है? तो कुल सदस्य संख्या का दसवां भाग, ये याद रखें। पॉइंट है, बड़ा ही लेटेस्ट प्रश्न है कि जो अपना ग्राम सेवक हुआ करता था उसको हमने वीडियो बना दिया, ग्राम विकास अधिकारी कहने लग गए। तो ये पंचायती राज अधिनियम संशोधन विधेयक जो 2021 था, कौन सी धारा के अकॉर्डिंग ये हुआ था? तो याद रखिएगा धारा 89 थी R S pre, R S pre 2021 में ये प्रश्न अभी लेटेस्ट आया हुआ है। अगला लास्ट का आज का प्रश्न है कि तैंतीसवें संविधान संशोधन को पालन करने वाला, यहाँ पर तैंतीसवें संविधान की बात हो रही है, तो ये पहला राज्य कौन था आपका? मध्य प्रदेश था। और सबसे इम्पोर्टेंट मैंने लास्ट शुरुआत में कहा था कि एक बहुत मज़ेदार चीज़ आने वाली है, तो ये है आपकी मज़ेदार चीज़। कई बोलेंगे ये क्या मज़ेदार चीज़ है, ऐसे तो किताबें भरी पड़ी हैं, है ना, भरी पड़ी है, लेकिन अपने पढ़ने वाले स्टूडेंट के लिए इससे बड़ी क्या चीज़ें हो सकती है कि एक साथ आपको मैटर मिल जाए। चलिए तो ये आप पढ़ लेना, ये मैं पीडीएफ सेंड कर रहा हूँ, इसमें जितने भी आर्टिकल है दो सौ तैंतालीस से लेके दो सौ तैंतालीस ओ तक जो इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं, शॉर्ट में चीज़ें हैं, वो आप डिस्कस कर लेना। आज की इस वीडियो में इतना ही। Thank you so much, have a nice day. हंसते रहे, मुस्कुराते रहे, अपना ख्याल रखिए, बाय बाय।